Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. So बहुत लोग मुझसे पूछा करते हैं कि आपने Data Science कैसे सीखा, और I can understand the question, आप लोग सीख रहे हो तो आप जानना चाहते हो कि मेरा लर्निंग जर्नी क्या था। बट ऑनेस्टली जब भी कोई मुझसे क्वेश्चन पूछता है, uh, मेरे दिमाग में एक ही आंसर आता है कि यार जो मैंने किया है वो आप मत करना, because I know my self. मैंने अराउंड दो साल लगाए थे मशीन लर्निंग ठीक ठाक लेवल पे सीखने के लिए। और अगर आप जॉब हंटिंग करना चाह रहे हो, जॉब लेना चाह रहे हो, तो I don't think आपके पास दो साल है। तो ऑनेस्टली अगर आप मुझसे पूछो तो मेरा सीखने का तरीका बहुत सही नहीं था, in my own opinion, and that is why I feel कि आपको मेरी तरह नहीं सीखना चाहिए। बट जब लोग मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं तो एक इंटरेस्टिंग थॉट आता है मेरे दिमाग में कि, what if, what if अब जितना मुझे पता है उसके बेसिस पे मुझे दोबारा चांस मिलता वापस जा कर के फिर से मशीन लर्निंग सीखने का, तो मैं कौन सी गलतियाँ नहीं करता। मुझे लगा इसके ऊपर एक वीडियो बनाते हैं, ठीक है। ये आप लोगों के लिए भी बहुत बेनिफिशियल होगा कि एक लर्नर जब मशीन लर्निंग लिखना, अ, सीखना स्टार्ट करता है तो क्या-क्या गलतियाँ करता है। मैं आपको अपनी दस गलतियाँ बताऊंगा, ठीक है। मतलब मेरे को लगता है और भी ज़्यादा गलतियाँ की है मैंने, बट ये दस बहुत इंपॉर्टेंट गलतियाँ मैं आपके सामने रखूंगा जो आपको नहीं करना है अगर आप मशीन लर्निंग सीखना स्टार्ट कर रहे हो। तो let's start the video. गलती नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहली मेरी जो गलती थी वो था फॉल्स Expectations. सो, मैंने जब मशीन लर्निंग सीखना स्टार्ट किया तो मैंने अपने दिमाग में ये गलत एक्सपेक्टेशन सेट कर लिया कि मैं सिक्स मंथ्स में machine learning, data science end to end सीख जाऊंगा, which is kind of incorrect. मतलब अगर आप थोड़ा भी सिलेबस देखो, करिकुलम देखो और जितनी तेज़ी से ये पूरा फील्ड ग्रो कर रहा है, मैं आपको एक बात तो गारंटी के साथ बता सकता हूँ कि कोई भी छः महीनों में Data Science को कवर नहीं कर सकता। आपका जो लर्निंग होगा ना वो कॉन्स्टेंटली चलता रहेगा। जब आप कंपनी में घुस भी जाओगे, जॉब करने लगोगे, तब भी आप डेली बेसिस पे सीखते जाओगे। तो सिक्स मंथ्स में इट्स नॉट पॉसिबल. सो मैंने अपने लिए ये अनफेयर एक्सपेक्टेशन सेट कर लिया था, जिसकी वजह से क्या होता था कि हर एक महीने दो महीने में मैं खुद से पूछता था, हो गया टेन परसेंट, हो गया ट्वेंटी परसेंट, और कभी भी आंसर येस नहीं होता था और मैं फ्रस्ट्रेट होता था और मेरा जो लर्निंग था वो हैम्पर होता था। तो अगर आप स्टार्ट कर रहे हो आज की डेट में, अ, मशीन लर्निंग Data Science, तो एक फेयर एक्सपेक्टेशन सेट करो कि यार मुझे सिक्स मंथ्स में उतना सीख जाना है जितना इंटरव्यूज़ के लिए रिक्वायर्ड है, ठीक है। हर चीज़ करना इम्पॉसिबल है। अगर आप अनफेयर एक्सपेक्टेशन सेट करोगे तो फिर आप खुद को हर्ट करोगे और खुद को हर्ट करने से आपका लर्निंग भी हैम्पर होता है। तो this was my first mistake. गलती number two, not sticking to a single roadmap. So बहुत बड़ी फील्ड है, बहुत चीज़ें कवर करनी है, तो जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है वो है आपके पास एक सही करिकुलम होना चाहिए, एक roadmap होना चाहिए जो आप फॉलो करना चाहते हो।
अब मैंने क्या गलती की कि मैंने कोई एक सिंगल roadmap पकड़ा नहीं। मुझे आज अगर किसी का roadmap अच्छा लगा तो मैंने उसको फॉलो करना स्टार्ट कर दिया। कोई प्रॉब्लम आई, मैंने किसी और का roadmap उठाया, उसको फॉलो करने लग गया। कोर्सेरा पे कोई कोर्स स्टार्ट किया, उनका करिकुलम फॉलो करने लग गया। इसकी वजह से क्या हुआ कि मेरा जो लर्निंग पीरियड था ना, वो बहुत बढ़ गया। मैंने मल्टीपल चीज़ें बार बार की, मतलब एक सिंगल टॉपिक तीन चार बार पढ़ाई किया, कुछ टॉपिक्स एक बार भी पढ़ाई नहीं किया। तो बहुत ही इनकन्सिस्टेंट रहा पूरा का पूरा प्रिपरेशन, because मेरे पास एक सिंगल roadmap नहीं था। तो अगर आप आज की डेट में स्टार्ट कर रहे हो मशीन लर्निंग Data Science पढ़ना, मैं आपको सजेस्ट करूंगा ज़्यादा टाइम लेके सबसे पहले ये डिसाइड करो कि आपको कौन सा roadmap, कौन सा करिकुलम फॉलो करना है। और एक बार जब आपने उसको डिसाइड कर लिया तो उसको रिलीजियसली फॉलो करना है, उसको क्वेश्चन नहीं करना है, ठीक है, उसको हटाना नहीं है, कंप्लीट करना है, ठीक है। आ, मेरे चैनल पे मैंने एक roadmap वीडियो बनाया था, the feedback was very good. अगर आप आ, मेरे चैनल पे नए हो या वीडियो आप पहली बार देख रहे हो, आप मेरा roadmap चेक कर सकते हो। वहाँ पे मैंने एक end to end Data Science का roadmap बना रखा है, हो सकता है आपको वो पसंद आ जाए, ठीक है। तो this was my गलती नंबर टू। गलती नंबर थ्री is being inconsistent. देखो यार, आ, एक बार शायद आप भी जानते हो कि अगर आप कोई चीज़ सीखना चाहते हो, मास्टर करना चाहते हो, तो एक की क्वालिटी जो आपके अंदर होनी चाहिए ना, वो है Consistency. मतलब डेली मैं पढ़ाई करूँगा, डेली उसी टाइम पढ़ाई करूँगा, डेली उतने ड्यूरेशन के लिए मैं पढ़ाई करूँगा। ये Consistency होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कंसिस्टेंट होते हो ना तो आपका लर्निंग एड अप होता है। जो आपने कल पढ़ा वो आज की लर्निंग से जुड़ के ऐड हो जाएगा। पूरे हफ्ते अगर आप अपने पढ़ाई की तो वो एड अप होता है। अब मैंने क्या किया, सिंस मैं एक जॉब कर रहा था उस टाइम पे और उसके साथ साथ मैं मशीन लर्निंग सीख रहा था, तो मेरा जो लर्निंग था वो बहुत कंसिस्टेंट नहीं था। डिपेंडिंग ऑन my job, मैंने आज पढ़ाई की, कल नहीं की, संडेज को बहुत पढ़ाई कर ली, मंडे को नहीं कर पाया। तो कुछ भी रीज़न की वजह से ना मैंने डेली पढ़ाई नहीं की। मुझे लगता है कि ये अच्छी बात नहीं है। अगर आप कमिट कर रहे हो कि आपको Data Science में घुसना है तो फिर नो मैटर what आपको टाइम निकालना पड़ेगा और आपको रिलीजियसली उस टाइम पे पढ़ाई करनी पड़ेगी। अगर आप कंसिस्टेंट हो गए तो आपका जो प्रिपरेशन होगा ना वो टेन फोल्ड्स इंप्रूव कर जाएगा। अगर आप इनकंसिस्टेंट हो, कुछ भी रीज़न हो सकता है इसके पीछे, आप जॉब कर रहे हो या फिर आपकी लाइफ में कोई इशू चल रहा है, कुछ भी रीज़न है, if you are inconsistent ना, I feel आप उतने अच्छे से नहीं सीख पाओगे जितने अच्छे से आप सीख सकते हो अगर आप डेली कंसिस्टेंट पढ़ाई करो। तो ये एक मिस्टेक मैं रेक्टिफाई करना चाहूँगा अपनी लर्निंग जर्नी से। अब मैं आपको कुछ टेक्निकल मिस्टेक्स बताता हूँ अपनी। अ, अभी तक जो तीन मिस्टेक्स मैंने बताई ये नॉन टेक्निकल मिस्टेक्स थी। सो, अ, मिस्टेक नंबर फोर, गलती number four, uh, not mastering the pillars of Data Science. So pillars of Data Science मैं किसको बुलाता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तीन चीज़ें मिलकर के मेरे हिसाब से Pillars of Data Science बनती हैं। पाइथन।
SQL, statistics plus जो भी मैथ्स चाहिए होता है। सो, मैंने एक बहुत फेमस कोट पढ़ा था बहुत पहले कभी कि अगर आपको एक पेड़ को काटने के लिए छः घंटे दिए जा रहे हैं तो आपको चार घंटे अपने एक कुल्हाड़ी को शार्पन करने में लगाना चाहिए। और ये बहुत वैलिड है। ये पूरा थॉट जो है, ये पूरा जो कोट है, it is a very valid quote. इस सिचुएशन पे बहुत अप्लाई होता है। सो, मैंने क्या गलती की कि मैं जब Data Science में घुसा तो सिंस इतना कुछ कवर करना था and I was so obsessed with learning machine learning algorithms कि मुझे बस झट से मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स पढ़ने का मन था। उस चक्कर में मैंने शुरू की चीज़ों पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आता हूँ तो पाइथन मुझे ठीक ठाक आता था सॉफ्टवेयर पर्सपेक्टिव से। सीक्वल भी मुझे थोड़ा बहुत आता था, मैंने वेब डेवलपमेंट किया था। स्टैटिस्टिक्स मैंने कॉलेज में पढ़ा था, स्कूल में पढ़ा था, उसके बाद मैंने कभी भी कवर नहीं किया। सो बेसिकली मैंने आधा अधूरा नॉलेज गैदर किया पाइथन, एसक्यूएल और स्टैटिस्टिक्स का, और जल्दी से मशीन लर्निंग वाले पार्ट में घुस गया, which is machine learning algorithms. अब प्रॉब्लम क्या होता है मैं आपको बताता हूँ कि Data Science की जर्नी में आप डेली बेसिस पे इन तीन चीज़ों को एनकाउंटर करोगे। आपको पाइथन डेली दिखाई देगा, आपको एसक्यूएल भी शायद डेली दिखाई देगा, स्टैटिस्टिक्स तो डेली दिखाई देगा ही। अब अगर आपने मास्टर नहीं कर रखा इन तीन चीज़ों को तो प्रॉब्लम क्या होता है कि let's say आपने किसी का कोड उठाया और आप उसको स्टडी करने की कोशिश कर रहे हो, बट सडनली से आपने नोटिस किया कि उसने पाइथन का कुछ एक बहुत कॉम्प्लेक्स सिंटेक्स लिखा है जिसका आपको कोई आइडिया नहीं है। तो अब आप क्या करोगे, आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, आप बोलोगे यार ये तो नहीं आता है, तो आप उसको बंद करोगे, कोई दूसरा नोटबुक उठा के पढ़ने लग जाओगे। बट अगर आपने पाइथन, एसक्यूएल और स्टैटिस्टिक्स को मास्टर कर रखा है ना, तो आपको डेली बेसिस पे परेशानियाँ नहीं होंगी, ठीक है। इसीलिए अगर आप Data Science स्टार्ट कर रहे हो पढ़ना, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सबसे पहले टाइम दो पाइथन, एसक्यूएल और स्टैटिस्टिक्स को अच्छे से सीखने में। ये आपकी आगे की जर्नी को बहुत स्मूथ बना देगा। मिस्टेक नंबर फाइव, ये भी एक टेक्निकल मिस्टेक है। मैंने तीन चीज़ों पे शुरू में एटलीस्ट बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया और इन तीन चीज़ों ने मुझे बहुत परेशान किया आगे चल के। जैसा कि मैंने आपको बताया, शुरू में I was obsessed, मेरे लिए मशीन लर्निंग सीखने का मतलब था मशीन लर्निंग एल्गोरिदम सीखना, तो मैं बहुत जल्दी मशीन लर्निंग एल्गोरिदम सीखने चला गया, बट मैंने तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों पे ज़्यादा काम नहीं किया। कौन सी तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें? सबसे पहला है डेटा क्लीनिंग या डेटा प्री प्रोसेसिंग, दूसरा है फीचर इंजीनियरिंग और तीसरा है exploratory data analysis. Trust me guys, interview crack करना एक बात है, फिर इंडस्ट्री में जा करके एक अच्छे डेटा साइंटिस्ट की तरह काम करना बहुत अलग बात है। सो, अगर आप एक अच्छा डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हो ना, तो आपको इन तीन चीज़ों को तो मास्टर करना ही पड़ेगा। ज़्यादातर डेटा जो आपको मिलेगा वो अनक्लीन होगा, उसको क्लीन करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
मैंने कई सारे डेटा साइंटिस्ट लोगों को देखा है जो कि बहुत अच्छे हैं, वो मैजिकली फीचर इंजीनियरिंग करके प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई कर देते हैं। और फिर मैंने कुछ डेटा एनालिस्ट लोगों को देखा है जो डेटा का एनालिसिस करके इस तरह के इंसाइट्स निकाल पाते हैं जो एकदम हिडन होते हैं। तो ये मैजिकल क्वालिटीज़ जब तक आपके अंदर नहीं आएंगी ना, भले ही आप इंटरव्यूज क्रैक कर लोगे, बट आप अच्छे डेटा साइंटिस्ट कभी नहीं बन सकते। सो, अगर आप सीखना स्टार्ट कर रहे हो तो मेरा सजेशन आपके लिए ये रहेगा कि मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स सीख जाओगे, ट्रस्ट मी, उसमें कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ये जो तीन चीज़ें हैं ना, इनके ऊपर थोड़ा सा आपको फोकस करना है और थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस के ऊपर बेस्ड हैं। डेटा सेट्स उठाओ, उनको क्लीन करने का प्रैक्टिस करो, डेटा सेट्स उठाओ, उनके ऊपर ईडीए परफॉर्म करो, नई प्रॉब्लम्स उठाओ, उनके ऊपर फीचर इंजीनियरिंग की प्रैक्टिस करो, and you would see yourself becoming a very good data scientist. Mistake number 6, uh, not trying out real world data sets. So मैंने क्या गलती की कि जब मैं मशीन लर्निंग सीख रहा था तो ज़्यादातर जो मैं प्रैक्टिस किया करता था वो ऐसे डेटा सेट्स के ऊपर किया करता था जो कि बहुत ही स्टैंडर्ड और ट्रिवियल डेटा सेट्स हैं। वही टाइटैनिक के ऊपर, वही एमनिस्ट के ऊपर, वही डायबिटीज़ पीमा इंडियन डेटा सेट, मैंने इन्हीं डेटा सेट्स के ऊपर शुरू में काम किया। एंड ऑनेस्टली इन डेटा सेट्स में बहुत ज़्यादा कुछ सीखने को है नहीं, ठीक है। मैं रिग्रेट करता हूँ और मैं सोचता हूँ कि अगर मुझे दोबारा अपॉर्चुनिटी मिले तो मैं क्या करूँगा कि मैं कैगल पे जाऊँगा और वहाँ से बहुत real world based data sets खोजूंगा और उनके ऊपर काम करूँगा। वो मुझे ऐसा लर्निंग देगा जो मुझे आगे के लिए बहुत हेल्प कर सकता है। सो प्लीज़ ये एमनिस्ट वगैरह पे काम करना अच्छी बात है, मतलब ठीक है, स्टार्टिंग के लिए सही है, बट वहाँ पे रुकना नहीं है। जो आपने सीखा उसको आगे बढ़ाओ, कुछ ऐसे डेटा सेट्स उठाओ जो थोड़े अनकॉमन हैं, नए हैं, लोगों ने उसके ऊपर ज़्यादा काम नहीं किया, और उसको एज अ चैलेंज पकड़ो और उसके ऊपर काम करो। उन डेटा सेट्स के ऊपर जब आप अच्छे रिजल्ट्स लाने लग जाओगे ना, तो आप समझ जाओ आप अच्छे डेटा साइंटिस्ट बन रहे हो। मिस्टेक नंबर 7, गलत ऑर्डर में मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स को पढ़ना। आ, ये मैंने एक बहुत स्टूपिड सा मिस्टेक किया। आ, मैंने कैसे पढ़ाई की मैं आपको बताता हूँ। मैंने पहले लीनियर रिग्रेशन पढ़ा, लॉजिस्टिक रिग्रेशन पढ़ा, उसके बाद मैंने नाइव बेस, के एन एन, पी सी ए ये सब पढ़ा, और फिर इवेंचुअली एकदम लास्ट में जा कर के मैंने बूस्टिंग वगैरह कवर किया, आ, जो कि मुझे लगता है सही ऑर्डर नहीं है। आ, इससे क्या हुआ, मेरे लर्निंग में एक प्रॉब्लम क्या हुआ कि मेरे शुरू वाले एल्गोरिदम्स बहुत स्ट्रॉन्ग थे क्योंकि मैंने उनमें बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, बट ये जो लास्ट मैंने, जो एल्गोरिदम्स मैंने कवर किए बूस्टिंग वगैरह, उस पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे पाया और वो शुरू में मैं उनमें उतना अच्छा नहीं था। So honestly if you are starting out, here is my suggestion, आप कुछ एल्गोरिदम्स पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करो because they are much better than other algorithms. Industry में ज़्यादा यूज़ होते हैं, इंटरव्यू में ज़्यादा पूछे जाते हैं। मैं आपको नाम बता देता हूँ, लीनियर रिग्रेशन, लॉजिस्टिक रिग्रेशन आपको अच्छे से पढ़ना है।
एस वी एम पे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो आपको पहले कवर करना है। पी सी ए पे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो आपको पहले कवर करना है। और फिर पूरा का पूरा ensemble learning which includes bagging, boosting, stacking और जो भी आपके बूस्टिंग फ्रेमवर्क्स हैं, इनको आपको पहले कवर करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इनको बाद के लिए छोड़ोगे ना तो उतने अच्छे से तैयारी नहीं कर पाओगे। जब एक बार आपने ये सब कुछ कर लिया, उसके बाद जो भी बचे हुए आपके एल्गोरिदम्स हैं, के एन एन हो गया या नाइव बेस हो गया, अ, ये सब आप बाद में कर सकते हो, ठीक है। अ, आपका टीसने हो गया, क्लस्टरिंग एल्गोरिदम्स हो गए। क्लस्टरिंग एल्गोरिदम्स भी काइंड ऑफ इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको पहले ही करना चाहिए। सो बेसिकली मेरे कहने का मतलब ये है कि शायद आपको गूगल सर्च करना चाहिए which are the top 10 most important machine learning algorithms, और उन 10 को सबसे पहले पढ़ो और बाद में फिर बाकी नॉन इंपॉर्टेंट एल्गोरिदम्स के पीछे भागो। नहीं तो क्या होगा कि शुरू वाले में आप स्ट्रांग रहोगे, बाद वाले में आप वीक रह जाओगे, और that is a problem according to me. Mistake number 8, not focusing on deployment and monitoring of models. So शुरू के दिनों में मैं आपको एकदम ऑनेस्टली बताऊंगा, मैं बस किसी तरीके से मॉडल बना दिया करता था और बस मॉडल बनाते ही मेरा काम खत्म हो जाता था। अब अगर आप आज की रेट में जॉब हंटिंग कर रहे हो Data Science की डोमेन में, तो आपको पता होना चाहिए कि कंपनीज एक्सपेक्ट करती हैं कि जो कैंडिडेट है उसको सिर्फ मॉडल बनाना ही नहीं, मॉडल को डिप्लॉय करना, उसको मॉनिटर करना, उसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना भी आना चाहिए। तो ये चीज़ मैंने नहीं की थी और ऑनेस्टली मैंने रिग्रेट किया और बाद में मुझे इसके ऊपर बहुत मेहनत करनी पड़ी। सो मेरा सजेशन आपके लिए ये है कि अगर आप आज अपना पहला प्रोजेक्ट बना रहे हो तो उसके लिए भी आप सोचो कि मैं इसको एक वेबसाइट में कैसे कन्वर्ट कर सकता हूँ, कैसे मैं इसको ऑनलाइन ला सकता हूँ, कैसे मैं इसको मॉनिटर कर सकता हूँ, कैसे मैं इसका कॉस्ट रिड्यूस कर सकता हूँ। ये आपको हमेशा सोचना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपने पहले मॉडलिंग सीखा और फिर लास्ट में जाकर के आप एक हफ्ता Deployment के ऊपर काम कर रहे हो। नहीं, अगर आपने 10 प्रोजेक्ट्स बनाए हैं तो दसों प्रोजेक्ट को ऑनलाइन लेके जाओ, ठीक है। अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप काम करो, Heroku, A W S, Azure, G C P, इन सारे प्लेटफॉर्म्स का फ्लेवर लो। C I C D pipelines क्या होती हैं, डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम्स के ऊपर आप अपने मॉडल को डिप्लॉय करके देखो। ये सब कुछ आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। इनफैक्ट आज की डेट में एक फील्ड निकल के आई है जिसको हम एम एल ऑप्स बोलते हैं, और अगर आप जॉब डिस्क्रिप्शन जाके देखोगे कंपनीज का तो वहाँ पे ये मेंशन रहता है कि the candidate should have, uh, good skill in M L ops. तो please if you are starting out, focus on deployment, it's very very impro-, important. Mistake number 9, interview preparation. So मैंने क्या गलती की थी कि, अ, मेरा Interview Preparation को लेके जो पढ़ाई थी ना वो मैंने बाद में की, पहले मैंने सारी पढ़ाई कर ली मशीन लर्निंग की, जो मुझे लगता है गलत अप्रोच है। I feel आज के रेट में अगर मुझे दोबारा चांस मिलेगा तो मैं क्या करूँगा कि जैसे ही मैं कोई टॉपिक कवर करूँगा ना, मैं साथ ही साथ उसका इंटरव्यू प्रिपरेशन भी करूँगा। मतलब let's say मैंने आज लीनियर रिग्रेशन की पढ़ाई की and I have done it, complete हो गया, तो मैं क्या करूँगा, मैं सर्च करूँगा कि लीनियर रिग्रेशन के ऊपर क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और मैं साथ ही साथ उन क्वेश्चंस को भी कवर कर लूँगा। सो मेरे कहने का मतलब ये है कि ज़्यादातर लोग क्या अप्रोच यूज़ करते हैं कि वो पहले छः महीने पढ़ाई करते हैं या चार महीने पढ़ाई करते हैं और फिर लास्ट में एक महीना या दो महीना अलग से इंटरव्यू प्रिपरेशन करते हैं। मेरा मानना है अब इतना एक्सपीरियंस गैदर करने के बाद कि ये दोनों प्रोसेसेस साथ में आपको करने चाहिए तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर आप छः महीने पढ़ाई कर रहे हो तो आपको छः महीने इंटरव्यू प्रिपरेशन भी करना चाहिए। अलग से इंटरव्यू प्रिपरेशन मुझे नहीं लगता is a logical way of doing it. What you should do is right from day one you should also start interview preparation. ठीक है। My tenth and last mistake, not having a mentor and a study group. मैंने एकदम अकेले पढ़ाई की, एकदम ही आइसोलेशन में, जिसकी वजह से कई बार क्या होता था कि मैं मोटिवेशन लूज़ कर जाता था और फिर पीरियड्स आते थे एक दिन, दो दिन, एक हफ्ते का, जब मैं उतना ढंग से पढ़ाई नहीं करता था। And that is where I feel एक मेंटोर का होना और एक स्टडी ग्रुप का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। मेंटोर आपके लिए रास्ता आसान कर देता है अपनी गलतियाँ आपके सामने रख करके, ताकि आप उन गलतियों को रिपीट ना करो। तो मुझे लगता है if you are starting, LinkedIn पे जाओ, किसी एक्सपर्ट को खोजो, उसके पैरों पे गिर जाओ और उसको बोलो यार प्लीज़ मुझे सिखाओ, ठीक है। You should get a mentor, आपका रास्ता बहुत ईजी कर देगा, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है बहुत ईजिली समझ में आने लग जाएगा। स्टडी ग्रुप मतलब पीयर्स होने चाहिए आपके, आपके जैसे लोग जो Data Science में घुसना चाहते हैं। अ, अगर आप एक ग्रुप फॉर्म कर लो, दो लोग का भी हो चलेगा, तीन लोगों का हो तो भी चलेगा, बट अगर एक ग्रुप में अगर आप काम कर रहे हो ना, तो कभी-कभी जो आप लो फील करते हो या मोटिवेशन ख़त्म हो जाता है, पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, उन दिनों में आप उन लोगों से बात कर सकते हो और वो आपको हेल्प आउट कर सकते हैं बात करके। या फिर आप किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हो तो आप उनके साथ एक व्हाट्सएप चैट में अपनी प्रॉब्लम स्टेट करके सॉल्व कर सकते हो। बेसिकली मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगता है ये। अगर आपने अभी तक अपना मेंटोर नहीं खोजा है तो प्लीज़ खोजो, और अगर आपने अपना स्टडी ग्रुप नहीं बनाया है तो आप मेरा Discord कम्युनिटी ज्वाइन करो, वहाँ पे आपकी तरह हज़ार लोग हैं, आप उनमें से किसी के साथ भी स्टडी ग्रुप फॉर्म कर सकते हो, ठीक है। सो, ये रही मेरी दस मिस्टेक्स। आ, मैंने प्रॉपर आज सुबह बैठ के मैंने सोचा, दस पॉइंट्स बनाए और यही थे वो दस पॉइंट्स। I hope ये दस पॉइंट्स आपको काम आएंगे, ठीक है। और अगर आप पढ़ाई कर रहे हो अभी मशीन लर्निंग का तो आप ये दस गलतियाँ नहीं करोगे, ठीक है। अब लास्ट चीज़, आ, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है और आप पढ़ाई कर रहे हो मशीन लर्निंग की, Data Science की, तो आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप अपनी गलती, अभी तक आपने जो एक गलती की है या दो गलतियाँ की हैं, कमेंट में लिख करके बताओ, ताकि और हम लोग एक लिस्ट बना सकें कि क्या-क्या पॉसिबल गलतियां हैं। फ्यूचर में कोई अगर आता है इस वीडियो को देखता है, कमेंट को पढ़ता है, तो let's help them, ठीक है। So that's it from my side. I hope आपको वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कर देना, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ do subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।